Hello everyone, welcome again, you're watching food, fitness and fun हम आज आप के लिए एक बार फिर एक हल्दी रेसिपी लेकर आए हैं जो बनी है कीनुवा और ब्रोकन ओट से हमने ब्रोकन ओट और कीनुवा की बेनिफिट्स इसे कैसे बनाते हैं, कैसे कुक करते हैं उसके बारे में आपसे इंफोर्मेशन शेयर की थी और साथ ही प्रोमिस किया थे कि जल्दी हम बहुत सारी इसकी रेसिपी आप के साथ शेयर करेंगे तो एक और रेसिपी के साथ हम आए हैं, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने कैप्सिकम, ब्रोकली और गाजर यानी कैरट्स को छोटा-छोटा चौप करके एक बड़े बोल में डाल लिया है और साथ ही हमने इसमें चौप्ट अनियन्स डाले हैं, यह है किनुवा, यह कुक्ट किनुवा है यह भी हमने इसमें आधा कप आट किया है और राजमा राजमा यह cooked है, leftover है boil आप जैसे भी चाहें इसको use कर सकते है लेकिन make sure वो अच्छी तरह से cooked हो यह है broken oats जिसे steel cut oats भी का जाता है इन्हें भी हमने pre-cooked किया हुआ है कैसे इन दोनों चीज़ों को cook करना है वो हम आपके साथ information share कर चुके हैं आप के लिए हम description box में वो link share कर देंगे और साथ ही आप screen पर भी उन links को देख सकते है हमने इसमें हरा धनिया, coriander डाला है साथ ही स्वात के अनुसार नमक dry mango powder यानि अमचूर जिसकी recipe हम आपके साथ share कर चुके हैं कैसे आप अमचूर powder घर पर ही बहुत असानी से बना सकते हैं जो शुद्ध होगा साथ ही हमने इसमें जीरा powder और coriander यानि धनिया powder डाला है तोड़ी से मिर्च अब हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हैं या फिर लाल मिर्च जैसे आपको पसंद है हम इसे अच्छे तरह से mix कर लेंगे राजमा एक अच्छे binder का काम करेगी इस recipe में और साथ ही दुनों चीज़े कोगड़े यानि कीनुवा और oats तो वो भी binding में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी इस तरह हम अपने हाथ से हम bind कर लेंगे और bind करने के बाद एक एक करके इसे प्रेट पर रखते जाएंगे यह जो दोनों इंग्रीडियंट है oats और quinoa दोनों weight loss के लिए आजकल बहुत popular है और यह snacks ऐसे हैं जिसे आप breakfast में भी खा सकते हैं as a snack खा सकते हैं आप अपने party में इने बना कर अपने guest को serve कर सकते हैं बच्चों के लिए बेहदी healthy recipe है आप इसे जरूर try कीज़ेगा अब इनको एक अच्छा crust outer देने के लिए एक अच्छी एक crunchy layer उपर देने के लिए हम यूज कर रहे हैं एक चमच oats का आटा oats को जो kwe coats होते हैं हमें उने grind करना है और यह हमें मिल जाएगा हमने इसमें पानी दलके इसका एक paste बनाया है और उसमें हम दालेंगे नमक साथ ही हमने अपनी baking tray tray तयार कर ली है उसमें parchment paper लगा कर उसे हलका से grease करके हम अपने paste में पहले अपने cutlets को या kebabs को dip करेंगे और फिर उसे coat कर लेंगे यह brown bread के crumbs में यह crumbs भी आप घर पे असानी से बना सकते हैं यह हम एके करके tray पर लगाते जाएंगे आप चाहें तो baking के सिवा इसे आप तवे पर या फिर pan में भी easily दोजो तरफ से सेख सकते हैं तो आप इसे बेक कर सकते हैं आप इसे तवे पर सेख सकते हैं इन kebabs को pan में सेख सकते हैं आप इने deep fry करने की बिल्कुल ज़रूत नहीं है यह बहुती crusty तब भी बनेंगे अच्छे बनेंगे हलका सा इनके ओपर हमने olive oil लगाया है ब्रश से इने हलका सा ब्रश कर दिया है और आप हम इने बेक करेंगे 18-20 मिनट के लिए in a preheated oven 180 centigrade उसका temperature रखेंगे और यह kebabs जो हैं आप इने warm serve कीजिए अपनी फेवरिट chutney के साथ, dip के साथ या फिर sauce के साथ For more such recipes, do subscribe and keep watching Until next time, bye-bye